नेक्स्ट क्वेश्चन 2010 का सवाल है। Question says a ball is dropped from a high rise platform at t is equal to 0 starting from rest. After 6 seconds another ball is thrown downwards from the same platform with velocity v. सवाल है, अपने को ये गिवन है कि the two balls meet at t is equal to 18 second. Now सवाल है what is the value of v, जिस वेलोसिटी से हमने सेकंड बॉल को फेंका है उसकी वेलोसिटी बतानी है सो that 18 second बाद वो दोनों मिल जाएं। राइट, सिनेरियो ये है कि ये आपकी एक बिल्डिंग है, लेट से इसकी हाइट एच है, डजेंट मैटर because ground पे नहीं मिल रही है, तो यहाँ से एक गेंद आपकी ए है जिसको आपने ड्रॉप किया है और ड्रॉप किया है आपने t is equal to zero पे। दूसरी एक गेंद है जिसको t is equal to six पे आपने यहाँ पे ड्रॉप किया है, आ, दूसरी गेंद b है जिसको आपने t is equal to six second पे ड्रॉप किया है और ड्रॉप करते हुए आपने उसको v velocity दी है। नाउ ये दोनों गेंदें जब यहाँ पे किसी जगह पे आके दोनों गेंदें यहाँ मिल गई हैं, दोनों कि यहाँ टक्कर हुई या दोनों सेम लेवल पे पहुंच गई। अब इस वाले में देखेंगे तो अगर आप इसको कंसिडर करें कि ये t is equal to zero से जिसको आपने फेंका है ये यहाँ से ऊपर से नीचे चली है 18 सेकेंड। ये वाली गेंद जो क्योंकि इसको 6 सेकेंड बाद फेंका है तो ये एक्चुअली चली है 12 सेकेंड और इन दोनों की रास्ते में हो गई मुलाकात। बस इस केस में हमें यहाँ पे लेट से एच हाइट पे इन दोनों की मुलाकात होगी। अब सेकंड इक्वेशन लिख के उसको हमने इक्वेट कर देना है। तो पहले वाली के लिए हम सेकंड इक्वेशन जब लिखेंगे, सेकंड इक्वेशन होती है अपनी s is equal to U T plus half A T square. Second वाली इक्वेशन के लिए यहाँ पे जो एच इसका डिस्प्लेसमेंट हुआ उसे आप लिखेंगे माइनस एच, because इस पॉइंट को हम जीरो कॉमा जीरो लेते हैं, initial velocity zero plus half ये आ जाएगा minus G T square. T square की जगह आप लिखेंगे यहाँ पे 18 का स्क्वायर। ये आपकी पहले वाले की इक्वेशन हो गई। यही सेम वैल्यू आपके लिए दूसरे वाली गेंद के लिए जब लिखेंगे इक्वेशन बना गई। सेकंड वाली गेंद के लिए लिखा जाएगा minus H is equal to U T, T की वैल्यू आप लिख देंगे यहाँ पे 12 प्लस हाफ मल्टीप्लाइड बाय ये आ जाएगा आपका माइनस जी मल्टीप्लाइड बाय 12 का स्क्वायर। अच्छा, यू की वैल्यू क्योंकि आपने नीचे डायरेक्शन में वेलोसिटी दी है, इसको v लिख लेते हैं क्योंकि उन्होंने v word use किया है, उसकी वैल्यू आप माइनस में लिखेंगे। राइट। अब बस इन दोनों को इक्वेट कर देना, एक वेरिएबल एक इक्वेशन है, अपनी वैल्यू आ जाएगी। सो, इसको अगर हम लिखें तो ये आ जाएगा minus half multiplied by ten multiplied by eighteen का square is equal to minus V multiplied by twelve minus half multiplied by G की वैल्यू टेन मल्टीप्लाइड बाय ट्वेल्व का स्क्वायर। अगेन राइट राइट इसको सॉल्व करने के लिए अगर हम we into twelve को इस तरफ ले आएँ तो ये बन जाएगा आपका twelve V is equal to, इसको उधर ले जाएं, ये बन जाएगा half multiplied by ten multiplied by eighteen का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर, है ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे, आपका आंसर ना इसको अगर आप नोटिस करेंगे, ये एटीन, एक तो तरीका ये है कि आपको एटीन का स्क्वायर आता हो, ट्वेल्व का स्क्वायर आता हो, तो आप उसको यूज़ करके ऑफ कोर्स यूज़ कर सकते हैं। दूसरा तरीका है, बचपन में हमने सीखा था A square minus B square, इसको आप लिखते हैं A plus B multiplied by A minus B. उसको अगर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे तो आपकी v की जो वैल्यू हो जाएगी ये हो जाएगी half multiplied by ten divided by twelve, twelve को हम नीचे ले आए, multiplied by eighteen plus twelve multiplied by ये हो जाएगा eighteen minus twelve. Now this will simplify a lot because ये बन जाएगा आपका सिक्स, सिक्स आपका ट्वेल्व से यहाँ कैंसिल हो जाएगा और एटीन प्लस ट्वेल्व जो है ये आपका थर्टी बन जाएगा। सो आपकी सिंपल सी वैल्यू आ जाएगी, v की value will be equal to, अभी डेटा मैं ऐसे लिख रहा हूँ, ये हो जाएगा half multiplied by ten by twelve multiplied by ये आ गया आपका थर्टी मल्टीप्लाइड बाय सिक्स। नाउ ये इसको सॉल्व करना हमारे लिए रिलेटिवली आसान है, इससे वो करेंगे टू बचेगा और ये ऊपर बचा था थ्री हंड्रेड बाय फोर, तो वेलोसिटी की वैल्यू हो गई seventy five metre per second. So based on this हम कह सकते हैं कि option number A seventy five metre per second would be the right answer.